तो आज मैं आपके लिए लेका आया वीडियो जो कि ये टॉफ फाइब बीचिक्स बाइक्स चो इंडिया में अब कमिंग लॉंच होने वाली है तो ये वीडियो को जबूर एंड तक देखना और आपको अच्छा लगा तो लाइक करना वीडियो को यह मैं पहले बता देता क्योंकि बहुत ही अच्छा वीडियो हने वाला है और आगे ऐसे भी वीडियो आएंगे कि जिसमें में बाइक के बारेंगे में बताऊंगा तो चलो विदाउट वेस्टिंग अने टाइम अभी अम लोग बढ़ते हैं आगे सो मैं इस पहले बाइक के वरे में बात करते तो यह आता है यामा का XSR 155 जो इंटरनाशनली लॉंच वा था 2019 में और इंडिया में लॉंच आने वाला था मार्श 2020 में फर्द्यू टो कोरोना यह बाइक लॉंच हुआ नहीं और इसका अभी एक्सपेक्टेड लॉंच आने वाला है कुछ सब्टेंबर 2020 में तो यह बाइक क यह बाइक आता है यामा का वर्जन 3 का जो इंजीन है और एंटी 15 का इंजीन है उसका यह सेम इंजीन यूज करता है तो यह आता है विच स्लिपर ग्लच और सिंगल शाइनल ABS के साथ में और जिसका माइलेज होगा और 40-45 kmpl और टॉप स्पीड होगा 140 kmph का और इसका वेट ह होगा 134 kg और fuel capacity होगा 10 liters और इसका seat height 8.10 nm का तो यह था यह बाइक के बारे में तो अभी बढ़ते हैं अगले बाइक के तरफ अभी बढ़ते हैं अपने सेकेंड बाइक के तरफ तो यह आता है अप्लिया का ट्यूनो 125 जो की लॉंच होने वाला था मार्च में पर ड्यू ट 35,000,000 और यह होगा 124 CC BS6 engine होगा तो अभी बढ़ते हैं इस बाइक के फीचर के बारे में तो यह बाइक maximum power create करेगा 15 Nm का जिसका maximum torque होगा 11 Nm और 6-speed transmission के साथ ही बाइक आएगा और जिसका competitor होगा RC 125 और इस बाइक का front में upside down forks है और rear side में monoshock suspension है इस single channel ABS आता है इस bike का mileage देखा जाए तो गाइस यह आता है 45-50 kmpl का जिसका top speed है 120 kmph का और जिसका fuel capacity है 14.5 यह बहुत ही बढ़िया fuel capacity है इस bike के साथ और seat height इसका आता है 820 Nm तो गाइस यह था इस bike के बार में तो गाइस अभी बढ़ते हैं अपने 3rd bike की तरफ दियात है Honda का Hornet 160R जो launch होने वाला है July 2020 में जिसका expected price होगा और इसका engine capacity है 162.7cc का जो आता है 4 stroke single cylinder और BS6 engine के साथ में सो गाइस अभी देखते हैं यह bike के features तो यह bike का आपको cosmetic changes देखने को मिलेगा इस bike में और body color scheme आपको change होता हो दिखेगा और यह bike आता है single channel ABS के साथ में जिसका fully LED light है इसमें और fully digital instrument cluster भी मिलेगा आपको इसका weight है 138 kg with fuel capacity इसका होगा 12 liters का और seat height है 790 mm का यह bike का average है 40-45 kmpl और top speed है 120 kmph तो guys यह था इस bike के बारे में तो अभी बढ़ते हैं अपने 4th bike की तरफ तो guys अभी बढ़ते हैं अपने 4th bike की तरफ तो ही आता है hero का extreme 160R जो की launch होने वाला था March 2020 में बड्यू टू लॉक्डाउन यह भी launch होगा July 2020 में जिसका expected price होगा around 95,000 और इसका engine के अपैसिट होगा 160cc with air-cooled BS6 engine so guys अभी देखते हैं इस bike के features के बारे में तो यह bike का power generate करता है 15.21 PS का with the torque of 14 Nm और यह bike आती है with 5-speed transmission with 45-50 kmpl का average देता है यह bike और इसका top speed 120 kmph का यह bike 0-60, 4.7 seconds में चला जाता है तो यह बहुत ही aggressive bike होगा इस category में इसमें front में telescopic front fork होगा और rear में monoshock suspension होगा with single channel APA से bike आएगा wheel capacity है इसका 12 liters का और seat height है 790 mm का with a weight of 139 kg तो यह bike का power to weight ratio बहुत ही अच्छा है तो यह bike ता 4 था हमारा और अभी परते हैं अपने last bike की तरह 5th bike की तरह है अभी बात करते हैं अपने 5th bike की तो यह आता है Honda X-blade BS6 इस bike में कमी थी FI engine की तो इस बार वो कमी भर दी गई है और यह bike expected launch होगा July 2020 में और इस bike expected price होगा around 95,000 इस bike engine capacity 162.7 cc का इस bike की features के बारे में तो यह bike power create करता है 14.12 PS का with the torque of 14 Nm यह bike आता है 5-speed transmission के साथ में इसका same feature से as per BS4 engine का जो था और यह bike आता है single channel ABS के साथ में जिसका weight है 140 kg और इसका fuel capacity 12 liter का इसका seat height 790 mm का और यह bike देता है 45-50 kmpl का average और इसका top speed है 110 kmph so guys यह थी हमेरे top 5 BS6 bikes जो इंटा में upcoming launch होने वाली है तो अगर यहां तक वीडियो को देखा है तो जरूर लाइक करना और इस वीडियो को share करना और subscribe करना अगर नहीं किया